इस समय सिद्ड़ा पे एक बहुत बड़ा भीशन एक्सिडेंट यह आप आप यह देखिए और यह गाड़ी का नंबर है HR 20802958 सिद्ड़ा में जो है यह भीशन एक्सिडेंट हुआ है और सोर्सिस के माने दो शक्सते एक पुर्ष्टा और एक महिला था दोनों को जो है हॉस्पिटलाइज एडमिट किया गया है और यह आप यह देखें घरानी की बात है जनाब जो यह सडक है इस सडक के इस पार जो है यह गाड़ी पहुची है और ये आप ये देखें एर बैक भी खुले हुएं और कितनी छोटी सी जगा पर जो है ये गाड़ी जो है यहाँ आप ये देखें किस तरह से उल्टी हुई है और गाड़ी की हालत इस तरह है कि जनाब बताया नहीं जा रहा है कि कौन सी गाड़ी है ये आप ये देखिए सिद्रा में इतना बड़ा एक्सिडेंट जो है ये आज देखने को मिला दोनों को जो है हास्पिटल रैफर कर दिया गया है और ये देखिए ये रोड है और इस रोड के पार जो है ये गाड़ी किस तरह पहुंची ये तो अभी फिलाल कुछ पता नहीं है और ये देखिए यहाँ पे उस जूता भी पड़ा हुआ है और ये देखिए एक्सिडेंट आप ये देखिए कितना भीशन हुआ है नीचे से आपको दिखाते हैं देखिए गाड़ी जो है कितने पिलर के कितने ऊपर तक पहुंच गी है और शुकर मनाईए कि गाड़ी कि जो है वह नीचे नहीं गिरी और नीचे जो है आप ये देखे गाडी के कुछ पुर्शे जो है वह नीचे भी गिरे है पड़ जो गाडी है वह पुल पर है और यह आप यह देखे किस तरह से जो है यह हूँ यह औत अ इसमीर यह कुate यह आप भी देखिए कितना भ्यंकर एक्सिलेंट जो है वह यहां पे हुआ है और सोर्शी से अभी अभी पता लगाएं कि एक की जो है वह शाहिद मृत्यू हुई है और एक जो है वह गंबीर रूप से गाहिल है ये आप ही देखे गाड़ी की हालत आप ये देखे किस तरह से जो है इसके पुर्जे पुर्जे जो है वो अलग हो गया है और ये देखिए स्पीड आप समझ सकते हैं कि कितनी स्पीड में होगी कि किस तरह से जो है ये गाड़ी जो है बीच से जो है ये खतम होगी है एक गाड़ी के दो पार्ट हो गए है और ये देखिए किया की गाड़ी है और ये देखिए बैचिंग कहने कि शायद किया सल्टास हो सकती है इस तरह से देखिए दो पुर्जे हो गए है इसके एक पुर्जा दूसरी तरफ है और ये बैक वाला दूसरी तरफ है और ये पहला जो है ये फ्रंट है और यह आप समझ सकते हैं कि गाड़ी की कितनी स्पीड होगी कि किस तरह से जो है यह गाड़ी इस जगा पर गुसी हलाकि यह चलने का पात बनाया हुआ है और इस पात से रोड साइट से इस तरह पहुंचना जनाब यह अंदाजा आप लगा सकते हैं कि कितनी तेजी से जो है यह गाड़ी होगी और यह देखिए नंबर देखिए अब आपको बता दूं HR 20802958 यह गाड़ी का नंबर है और यह देखिए दो लोग इसमें सावार थे और सोर्सी से अभी फिलाल पता लगया कि एक की जो है वो डेथ होगी है और एक जो है वो गंबीर रूफ से घायल है यह आप ही देखिए यह सिदड़ा में भीशन एक्सिडेंट यह आप ही देखिए जब भी गाड़ी चलाएं तो हमेशा सतर्क चलाएं और यह देखिए सिदड़ा की रोड है यह देखिए यहाँ पे सिदड़ा की यह रोड है और इसी रोड पे जो है किया की यह कंपनी की कार है और यह आप यह देखिए जूता भी पड़ा हुआ है ये देखर गाडी कितनी लिफ्ट हो गी है ये देखे नीचे से आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से ये गाडी जो है दो हिस्सों में जो है डिवाइड हो गी है स्पीड का अंदाजा आप लगाई सकते हैं ये देखे खिड़कियां है ये अंदर देखे ये आप जैकिट भी पड़ी हुई है सिदड़ा में ये एक्सिडेंट भीशन एक्सिडेंट एक की जो है मिर्ति होगी है और एक जो है गंबी रूप से गाईल है और ये देखे एर बैग भी जो है खुले हुए है ये आप ये देखे ये तमाम ये देखे खाने का सवान शाहे टूरिस्त थे और काफी समान जो था ने ने कैरी किया हुआ था और ये आप ये देखे पानी की बॉटल्स फृूट्स कहीं ने कहीं ओवर स्पीड का जो है ये शिकार हुई है गाड़ी ये आप ये देखिए ये तमाम चीजे देख देखी है पुर्जा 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 ये देखे गाड़ी की चाबी भी जो है ये अभी भी जो है यहां पे लगी हुई है यह आप यह देखे मैं जूम करके दिखाता हूँ यह देखे गाड़ी की चाबी भी जो है अभी भी जो है यह साथ लगी हुए यह आप यह देखिए भीशन एक्सिडेंट जो है सिदड़ा में आज हुआ एक की जो है वो मिर्ती हुई है एक जो है वो गंबीर रूप से गाहिल है यह देखिए तस्वीर है आप यह देखिए कितना भ्यंकर एक्सिडेंट जो है वो आभी सिदड़ा में पेश आया और ये देखे गाड़ी का नमबर फिर से दिखा देता हूं HR 2082-985 ये आप ये देखे लाइव तस्वीरे आप ये देखे रहे हैं जमूल अदाक विजिन के मादियम से जब भी गाड़ी चलाएं तो अराम से चलाएं अक्सर देखा गया है कि ओवर स्पीडिंग जो है उसका तारण जो है ये देखिए गाड़ी दो हिस्सों में डिवाइड होगी और अंदाजा आप लगा सकते हैं कि कितनी स्पीड में जो है ये गाड़ी होगी एक का बताया गया है एक की जो है वो मृती हुई है और एक घंबीर रूप से गाइल है और गाड़ी की चाबी जो है वो अभी भी लगी हुई है यह आप यह देखे यह आप यह देखे एर बैक भी खुले हुए है यह देखे सिद्ड़ा की यह तवस्वी रहे है बातचित करें जब हुए एक्सनली किसके साथ सारे यह हुए है यह यह अबर स्वीड से गाड़ी की जे उदमूर की तरफ जमू को तरो जा रहे है जिन्दर रवाल की तरफ तो क्रेच बेरी के साथ यह तो फिर यह जो यह देखे ओवर स्वीडिंग बार बार जो जितने भी जमू में हाथ से हुए है ओवर स्वीडिंग का शिकार हुए है और यह देखिए गाड़ी आप ध्यान से चलागे हैं कि फॉग जो है वो जमू में भी देखने को मिल रही ह बार बार यही अपील है अराम से चलाएं सतर्क होगे चलाएं और यह देखे फायर बर्गेट भी जो है यहां पे मोके पे है यह देखे असी तड़ा की यह तस्वीर है यह आप देखे है चार्ट 2080 29581 भीशन एक्सिडेंट यह देखे यह यह जो पात है यह चलने के लिए बात हो और इस पात में गाड़ी घुसना जनाब यह आप यह देखे कितनी स्पीड में होगी कि गाड़ी के दो हिस्से हो गया एक पीछे वाला पोर्शन देखिए और यह फ्रेंट वाला पोर्शन देखिए गंबीर एक्सिडेंट जो है वो अभी सिदड़ा में पेश आया इसलिए गाड़ी जब भी चलाएं आप ध्यान से चलाएं अक्सर फॉग भी जो है वो जम्मू में देखने को मिल रही है यह देखिए बार बार आपको दिखा रहे है किया कि यह कार है यह देखिए इसका बैच किया और टूरिस्ट थे और यह देखिए फरंट बंपर जो है यह भी बाहर आ गया है एक भीशन एक्सिलेंट सिदड़ा में यह देखिए कितना खतरनाक एक्सिलेंट हुआ है हुआ है और सोर्शी से पता लगया एक की जो है वह मुर्ची हुई है और एक जो है गंबी रूप से गाहिल है इसमें दो लोग ने देखे तस्वीरे आप सिदड़ा से देख देख रहे हैं जहां एक गंबीर रूप से एक शक्स गाहिल है और एक की जो है मृती हुई है और गाड़ी के जो है चिथड़े उडगी है ति दिखे लोग जो है लोग जो है वो देखने के लिए रुके हैं कि आखिर हुआ गया है जम्मू के लोग उताव ले यहां भी देखे गाड़ी की चाबी अभी भी जो है वो साथ लगी हुई है और यह देखे मास्क भी है तमाम वो चीज़ें यह देखे कड़ाई भी है यहां पर और यह आप यह देखे टूरिस्त है चार्जर सब पड़ा हुआ है यहां भी देखे जेसी वी जो है यहां पर अभी बहुंची है इसको शायद साइड करने के लिए पुलीस प्रशासन भी मौके पे है यह देखे जेसी भी जो है अभी आई है और शायद इस जेसी वी की मदद से इस गाड़ी को जो है निकाला जाएगा और बहुत बड़ा एक्सिडेंट सिद्ड़ा में यह आप यह देखिए लाइव तस्वीर है जमूल अदाग विजन के महाद्यम से शायद इस क्रेन की मदद से जो है इस गाड़ी को निकाला जाएगा आप यह देख सकते हैं गाड़ी कितनी लिफ्ट कर दी गई है यह देखे और शुकर मनाना वड़ेगा कि गाड़ी जो है वो नीचे नहीं गिरी है आप यह देखे नीचे नीचे भी गाड़ी के कुछ पुर्जे हैं यह आप यह देखे और अब इस जेसीवी की मदद से इस गाड़ी को यहां से निकाला जाएगा पुलीस प्रशासन जो है मोके पे है दो लोग जो थे वो इस गाड़ी में सवार थे एक की जो है वो अम्रिची हुई है और एक जो है गंबीर रूप से घाईल है जिस प्रकाँ से सर्दी का मोसुन है और कोहरा जो है हमेशा भी आप भी देखे के देखे जेसी वी भी मोके पे है और अब इसकी मदद से जो है इससे हटाया जाएगा अपनी गाड़ी लेकर निकाई है यहाँ पे गाड़ी की हालत आप यह देख सकते है कि कितनी स्पीड से जो है यह गाड़ी चली होगी तस्वीर है आप यह देख रहे हैं सिद्रा से जहां पर एक भीशन एक्सिडेंट जो है पेश आया है और यहाँ आप यह देखे अभी जेसीबी की मदब से जो है इस गाड़ी को लिफ्ट किया जाएगा जमू लेदाक विजन बार बार यह लोगों को आगा कर रहा है कि फाग जमू में देखने को मिल रही है और ओर स्पीडिंग जो है इस पर आपको कंट्रोल करना पड़ेगा क्योंकि एक्सर जो एक्सिडेंट होते हैं वो ओवर स्पीडिंग और फॉग की बदूलत होते हैं इसलिए आप सब को यह मानना पड़ेगा कि ओवर स्पीडिंग ना करें और यह करेंट भी आगव की है आम इर दिखाएं करेंग दूसी तरफ जो क्रेंट है वो भी पहुँच चुकी है और इस गाड़ी को जो है निकाला जाएगा दो अब इस बुचना प्लाणा प्लेस बुच्ट अब इस बुच्ट कुदर लाना बो खाई प्रशासन जो है वो मोके पे है और जेसीवी की मदद से जो है इस गाड़ी को यहाँ से लिफ्ट किया जाएगा बहुत बुरे तरीके से जो है यह गाड़ी का आज एक्सिलेंट हुआ है यह देखिए फिर से आपको दिखा देते हैं गाड़ी के पुर्जे तक बहर आगे आगे आप खुश समसकते हैं पाथ है ये चलने का पाथ है और इस चलने के पाथ में जो है ये गाड़ी किस तरह से यहां पे फसी है ये अंदाज़ा आप लगाई सकते हैं ये सिदड़ा में की तस्वीरे आप ये देख रहे हैं आज एक भीशन एक्षिडेंट जो है यहां पे पेश आया है और ये यहां स पुलीस कर्मियों ने रास्ता भी बंद कर दिया है कि कहीं गाड़ी जो है निकालते समय कहीं नीचे ना गिर जाए तब ये रास्ता जो है यहां से बंद कर दिया गया है या आप ये देखे रास्ता बंद किया हुआ है ये देखे दूसरी तरफ भी ये रास्ता बंद किया है क क्योंकि जब ये गाड़ी निकालेंगे तो क्या पता ये गाड़ी ना नीचे गिरे और अगर नीचे गिरे तो नीचे जो है किसी को चोटना लगिए देखें नीचे से भी जो है रास्ता बंद कर दिया गया है करेन की मदद से जो है इस गाड़ी को यहां से निकाला जाएगा एक बड़ा हाथसा सिधड़ा में पेश आया जिसमें एक एक की जो है मृति हो गई है यह देखे कोशिश कर रहे हैं इसे यहां से निकालने की और नीचे भी जो है वो रासा बंद कर दिया गया है यह आप यह देखे सिधड़ा का फ्लाई ओवर है और यहां पे देखे जाम लग चुका है क्योंकि गाड़ी का कोई पुर्जा जो है वो नीचे ना गिरे उसी के चलते देखे लोग भी वहां पे एकत्रित हुए हो देखे काफी लंबा जाम यह आप यह देखे लिफ्ट कर र इसलिए गाड़ी जब भी चलाएं ध्यान से चलाएं सो तर्क होके चलाएं गाड़ी का नंबर आप यह देखे फिर से जूम करके आपको दिखा देते हैं HR 2082958 हार्याना की यह कार है और दो हिस्सों में जो है यह डिवाइड होगी है आप अन्राजा लगा सकते हैं कि कितन यह देखे बेल्ट को जो है वो फिर से लगा दिया गया है यह देखे कोशिश कर रहे हैं निकालने की लेकिन गाड़ी जो है वो बहुत बुरे तरीके से इस जगा पर फसी है कि निकलने का नाम नहीं ले रही लेकिन बार बार परयास कर रहे हैं JCP की मदद से जो है इस गाड़ी को निकाला या रहा है क्योंकि गाड़ी जो है ये बहुत बुरे तरीके से फसी हुई है दो बारी कोशिश कर ली है अभी तक जो है गाड़ी नहीं निकली है क्योंकि दो हिस्सों में जो है ये डिवाइड होगी है अंदाजा आप लगा सकते है कि कितने स्पीड में जो है ये गाड़ी होगी और ये देखे अब जो है मुवमेंट निकाल दी गई है क्योंकि आप बैल्ट जो है वो फिर से लगाएंगे ये देखे ट्राफिक अब जो है निकाल दिया गया है ताकि ज्यादा लंबा जो है वो जाम ना लग सके ये आप ही देखिए लाइब तस्वीरे जमू लदाक वीजन के माधिम से ये आप ये देखिए ये पहला हिस्सा जो गाड़ी का है ये जो है ये फसा हुआ है जिसके कारण दूसरा हिस्सा भी जो है वो निकल नहीं पा रहा पूरी गाड़ी जो है वो टोटल लॉस होगी ये जनाब यह देखिए हालत जो है आप देख सकते हैं कि टोटल लॉस जो है यह किया की कार है ओवर स्पीडिंग ओवर स्पीडिंग पे कंट्रोल लाना पुड़ेगा यह आप यह देखिए यह बैल्ट जो है फसाई थी दो परियास कर लिए है यह गाड़ी फिर भी जो है निकल नहीं रही है फिर बार-बार परियास करने से शायद यह गाड़ी जो है यह निकलेगी और अंदाजा आप लगा सकते हैं किस तरह से जो है यह गाड़ी स्पीड में होगी और आप सब को जितने भी तमाम यह जनता अभी देख रही है अराम से चलाएं सर्दियों का टाइम है फाग भी है इसलिए उतनी स्पीड में चलाएं जितने पर आप गाड़ी को कंट्रोल कर सकते हैं तोटल लॉस जो है यह गाड़ी हो चुकी है और यह देखे नीचे भी जो है पुलीज प्रशासन नीचे भी खड़ा है ताकि जो है गाड़ी जो है वो निकल ना सके और इस तरा कि जो है यहाँ पर इस गाड़ी को हटा रही है कि देखें बार बार जो है जेसी भी परैस कर रही है गाड़ी को निकालने का पर देखें लोग देखिए हैं यहाँ पर लोग वीडियो बनाते हुए यह देखें फिर से जो है यह बेल्ट को फसा दिया गया है और इस गाड़ी को यहाँ से लिफ्ट करेंगे देखें आप गाड़ी के जो है यह दो हिस्से हो चुके है और अंदाजा लगा सकते हैं कि गाड़ी के जो हैं वो दो हिस्से हो चुके है स्पीड कितनी होगी आप अंदाजा लगाई सकते हैं इसलिए जब भी आप गाड़ी हाईवे पे चलाएं तो जना आप अराम से चलाएं और उतनी ही स्पीड में चलाएं जितने में आप नेरंतन कर सकते हैं यह देखिए आप गाड़ी के दो हिस्से हो गया यह आप यह देखिए यह पहला हिस्सा है तोटली दो हिस्से जो है वो हो चुके हैं इस कार के और आपको दिखाया कि गाड़ी में चाबी जो थी वो अभी भी लगी हुई थी और गाड़ी के अंदर तमाम घर का थोड़ा वो समान था इसमें और दो लोग इसमें सावार थे एक मेल था और एक फीमेल थी मेल जो है उनकी जो है वो मृत्यू होगी है और जो फीमेल है उन्हें जो है उन्हें सिद्रा हास्पिटल में रैफर किया गया है और यह देखे क्रिटिकल कंडिशन है और देखे गाड़ी के जो है दो हिस्से हो चुके है टोटल लॉस जो है यह फिलाल अभी गाड़ी है और अपील करते हैं फिर से जनाब की आराम से चलाएं उतनी ही स्पीड में चलाएं जितने में आप कंट्रोल कर सकते हैं अब गाड़ी के दूसरे पोर्शन को जो है जो फ्रेंट वाला पोर्शन उसको भी निकालेगी अभी जेसीवी की मदद से इस गाड़ी को साइड पर कर रहे हैं फिलाल रासा जो है वो बंद कर दिया गया है एक बहुत बड़ा एक्सिडेंट जो है यह सिद्रणा में पेश आया है जिसमें एक मेल की जो है वो टेथ हो गी है और जो फीमेल है वो गंबीर रूप से घायल है यह देखे लोग फिलाल जो रास्ता है उसे बंद कर दिया गया है यह देखे ने पर प्रशासन मोंके पर और और यह देखें दूसरा पोर्शंट भी जो है उससे भी निकालने की कोशिश कर रहे हैं वो जो है बहुत बुरे तरीके से फ्रंट वाला पोश्चन जो है वो फसा हुआ है और जिस जगा फसा हुआ है यह फुट पाथ है यहां पे चलने के लिए है लोगों के लिए ये आप ही देखें लिफ्ट कर रहे हैं JCB की मदद से और नीचे वाला ट्राफिक भी जो है वो शायद रोक दिया गया है क्योंकि ये आप ही देखें ये रोक दिया गया है ताकि जो है ये इस गाड़ी के जो पार्ट्स हैं वो नीचे ना गिर है ये आप ये देखें लिफ्ट कर दिया गया है काफी जोखिम भरा ये काम है बहुत साफ धानी से जो है इस गाड़ी को यहां से निकालना पड़ेगा क्योंकि थोड़ी सी भी गलती हुई तो ये गाड़ी जो है ये पुल से नीचे गिर सकती है यह देखिए दूसरा पॉर्शन जो है उससे भी निकालने की कोशिश कर रहे हैं यह देखिए यह जो पॉर्शन है बहुत बुज़े तरीके से जो है यह फसा हुआ है यह फुरंट का पॉर्शन यह आप यह देखिए यह आप यह देखे है, हालत देखिए आप गाड़ी की यह देखिए आप क्या हालत है, इस गाड़ी की टोटल लास होगी है यह गाड़ी पुलीस प्रशासन लगातार कोशिश कर रहा है कि इस गाड़ी को जो है साइड पे लगाया जाए यह देखिए हालत देखिए आप टोटल लास जो है यह गाड़ी फिलाल अभी हो चुकी है यह देखिए आप शीशा भी जो है बुरे तरीके से तूट चुका है जो जो दर्शक अभी अभी जुड़ें उन्हें बता दें सिद्ड़ा में जो है एक बहुत बड़ा हादसा जो है पेश आया है और आप यह अंदादा लगा सकते कि गाड़ी की जो स्पीड है वो कितनी होगी और किस तरह से जो है यह गाड़ी फसी थी और जो मेल की बात करें उसकी जो है वो मृत्यू होगी है जो फीमेल है उसे जो है वो बत्रा रैफर कर दिया गया है गाड़ी को जो है वो साइड पर किया जाएगा रासा जो है फिलाल सिद्रागा अभी बंद है यह आप यह देखे इस गाड़ी से जो है वो फोन मिला है वो फोन पुलीस के पास है यह देखिए आप गाड़ी दो हिस्सों में जो है तूट चुकी है यह आप यह देखे फिरसे नंबर आपको दिखाते है एच आर टू जिरो एटी टू नाइन फाइव एट और यह देखे घर का समान है इसमें यह देखिए आप डिकी आपको दिखा रहे हैं और बैग भी जो है इस गाड़ आड़ी में अभी भी पड़े हुए यह आप ही देखिये तोटल लॉस जो है यह गाड़ी अभी फिलाल होगी है देखिए समान भी जो है यहां पर लगेज जो है वो इस गाड़ी में अभी भी है और मेल की बात करें तो उनकी जो है वो मृति होगी है फीमेल जो है उन्हें बत्रा हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया गया है और ये इतना भ्यंकर एक्सिडेंट जो है ये सिदड़ा में पेश आया है ये देखें रूफ की बात करें गाड़ी जो है बुले तरीके से दो हिस्सों में जो है वो डिवाइड हो गी है ये देखें आप लगेज आप ये देखें बाहर के हैं ये एचार का नंबर है टूरिस्ट है ये देखे फ्रंट की बात करें तो जनाब टोटल लॉस कर दी है ये गाड़ी क्यों क्यों है जो है पहले गाड़ार है यह को जो ठीक लॉट्द यहां पर जो है कोई निशान नहीं है कोई निशान नहीं लगाया गया जिसके कारण घृशाइद यह रहो सकते है क्योंकि गाड़ी की रफतार जो थी वो इतनी तेज थी कि जिसके कारण जो हो यहां पर फसी रही देखे पुलीस प्रशासन भी जो है वो मोके पे है यह लगबग सवाइक बजे के करीब हमें इंफर्मिशन आई कि यहाँ पे गाड़ी का एक्सिडेंट हुआ है और जो पासर भाई यहाँ से गुजर रहे थे उन्होंने अपरेंटली बिताया कि गाड़ी काफी ओवर स्वीड थी तो अब एक्जेक कारण क्या रहा क्यों यह एक्सिडेंट हुआ यह तो मैटर अफ इंवेस्टिकेशन है बट यह सारा तफ्तीश का विशे है बट शायद वो कली थी यहां की थी लोकली है इंजेट है उनको बत्रह हास्पिटल में बेजा गया था वहां पर इस तरह फॉग है और ओवर स्पीडिंग आपकी वसाज़त से मैं यही मैसेज देना चाहूंगा कि आजकल बहुत ज्यादा फ और बाकी जो प्रिकाशन होते हैं फागी वेदर में वो सारे ले हैं जी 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 देखिये चनाव वैली और राजोरी की तो टोपोग्राफी ऐसी है कि वहां पर अगर कोई गाडी जाएगी तो वो काफी कायोल्टी होने का डर रहता है और उसके बाद हो सकता है कि वहां की ग जाती है और लोग हाईवे पे थोड़ा और स्पीड भी करते हैं तो सीट बैल्ट पहने और सारे जो ट्रैफिक रूल्स होते हैं उनका फालो करें आपके थूमा यह मैसेज़ दिना चाते हैंक्यू थैंक्यू तो यह थे हावारसाद डियसपी परदीप सर और उन्होंने जो है वो डेथ होगी है यह देखे आप हादसा जो है एक बड़ा हादसा हुआ और यह देखे जेसीबी की मदद से जो है इस गाड़ी को लिफ्ट किया किया गया और जो है उन्हें साइड किया जा रहा है इसलिए जब भी गाड़ी चलाएं तो आराम से चलाएं बागी ट्राफिक रूल्स का जो है वो आप सब को फालो करने होंगे क्योंकि वीजिबिल्टी जो है वो बहुत कम देखने को मिलती है इसलिए अराम से चलाएं उतनी स्पीड में चलाएं जितने में आप कंट्रोल कर सकते हैं फिलाल ऐसी अपडेट्स के लिए देखते रहें जमूल अधाक विजन जाहिन जाब